हेलो एंड welcome दोस्तों, Deep Electronics LAB में आपका फिर से एक दफ़ा स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा एक universal 50 watt LED TV power supply के बारे में। यानी ये जो आप पावर सप्लाई देख रहे होंगे, इस पावर सप्लाई को आप 50 वाट तक किसी भी एलईडी टीवी के अंदर लगा सकते हो। क्योंकि दोस्तों हमारे पास जो पहले से इस्तेमाल करते हुए आ रहा हूँ इस तरीके से छोटे-छोटे universal power supply, और ये सारे पावर सप्लाई दोस्तों हम लोग ज़्यादा वाट के एलईडी टीवी के अंदर नहीं इस्तेमाल कर सकता हूँ। ये जो आप पावर सप्लाई देख रहे होंगे ये भी फिर भी हमें 35, 40, 45 वाट तक किसी भी पावर सप्लाई के अंदर इस्तेमाल कर सकता हूँ। लेकिन ये जो हमारा पावर सप्लाई है दोस्तों, ये हालांकि इसके ऊपर लिखा हुआ है 50 वाट पावर सप्लाई, लेकिन आप इस पावर सप्लाई को 65 वाट तक किसी भी एलईडी टीवी के अंदर लगा सकते हो। फॉर एग्जांपल के तौर पे आप देख सकते हो हमारे पास एक एलईडी टीवी का कॉम्बो मदरबोर्ड है जो कि एंड्रॉयड मदरबोर्ड है, और ये मदरबोर्ड दोस्तों 65 वाट का यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। तो ये इस मदरबोर्ड का ये जो हमारा डुअल पावर सप्लाई सेक्शन है, SMPS सेक्शन है, एक हमारा बैकलाइट के लिए और एक हो गया हमारा इस मदरबोर्ड सेक्शन के लिए। तो अगर आपका ये मदरबोर्ड सेक्शन का पावर सप्लाई ख़राब हो जाए तो आप इस जगह पे इस तरीके का पावर सप्लाई को आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हो, क्योंकि इस तरीके का पावर सप्लाई के अंदर उतना ज़्यादा पावर एफिशिएंसी नहीं है जो कि इस पावर बोर्ड को हैंडल कर सके। इसीलिए दोस्तों हमारे पास इस तरीके का दो अलग-अलग पावर सप्लाई मिल जाती है। आप अगर इसको लगाओगे तो ये ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा, ये जल्दी ख़राब हो जाएंगे। और इसके आउटपुट में आप देख सकते हो 1 2 3 4 डायोड लगा हुआ है। लेकिन दोस्तों अगर हम इसकी बात करें तो इसके आउटपुट में देख सकते हो एक डुअल डायोड का आईसी लगा हुआ है और इसका परफॉर्मेंस है वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। मैंने काफ़ी सारे टीवी के अंदर इसको इंस्टॉल कर चुका हूँ और इस पावर सप्लाई के अंदर ऐसा अनोखा फीचर्स है जो कि आपको दूसरे universal power supply के अंदर देखने को नहीं मिलेंगे। तो मैं आपको बताना चाहूँगा बहुत सारे यूनिक और जो अनोखा फीचर्स है उसके बारे में। तो अगर आप इस पावर सप्लाई का अनोखा फीचर्स के बारे में जानकारी लेना चाहते हो तो इस वीडियो को नीचे जो रेड बटन दिख रहा है इसके ऊपर प्रेस कर दीजिएगा। उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकॉन दिख रहा है इसके ऊपर भी प्रेस कर दीजिए। चलिए आप देख लेते हैं इस universal power supply का अनोखा फीचर्स के बारे में। तो देखिए दोस्तों, अगर हम इस पावर सप्लाई का अनोखा फीचर्स की बात करेंगे तो इसके पीछे साइड में कुछ यहाँ पे एम्पियर दिया हुआ है ए बी सी डी करके, यहाँ पे देखिए।
तो ये बी सी डी के अंदर फीचर इसलिए दिया गया है कि आप अपने हिसाब से इसको सेट कर सके। अगर आपको 200 मिली एम्पेयर तक इसके लोड लेना है तो आप क्या कर सकते हो, जो ई है यानी कि लास्ट का जो पॉइंट है इस साइड अगर पलटेंगे तो ये वाला जो पॉइंट है दोस्तों आपको शॉर्ट करना पड़ेगा। और शॉर्ट करने के लिए यहाँ पे कुछ जगह दिया गया है, मैं आपको इसको अच्छे से दिखाता हूँ। ये जो पॉइंट है इस पॉइंट को आप शॉर्ट करके इसके अकॉर्डिंग आप आउटपुट में पावर ले सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए बहुत सारे जंपर दिया हुआ है। तो क्या होता है कि हमारे LCD LED TV के अंदर जो बैकलाइट लगे होते हैं और बैकलाइट के अंदर बैकलाइट को मदरबोर्ड के साथ कनेक्शन करने के लिए एक जंपर या एक जैक दिया रहता है। तो उस जैक के अंदर कौन सा पॉजिटिव होगा कौन सा नेगेटिव होगा वो अलग-अलग टीवी के अंदर अलग-अलग होते हैं। तो जब हम उसको मॉडिफाई नहीं कर सकते तो आप यहाँ पे मॉडिफाई करके वो ठीक कर सकते हो। जैसे कि आप मान लीजिए यहाँ पे सारे के सारे 1 2 3 4 करके लगा हुआ है, ये प्लस पॉजिटिव दिया हुआ है और नीचे साइड आप यहाँ पे नेगेटिव दिया हुआ है, 1 2 3 4 करके 14 यहाँ पे नेगेटिव दिया है। तो यहाँ पे देखिए अगर आपको एक नंबर पिन, यहाँ पे देखिए एक नंबर पिन पे अगर पॉजिटिव power supply चाहिए तो आपको इस जंपर को जोड़ना होगा। अगर दो नंबर पिन पे पॉजिटिव सप्लाई चाहिए तो दो नंबर को यहाँ पे जोड़ना होगा। तीन नंबर के लिए यहाँ पे तीन नंबर जोड़ना होगा, चार नंबर के लिए चार नंबर जोड़ना होगा। और अगर हम नेगेटिव की बात करें तो उसके लिए भी आपको ऑप्शन मिल जाएंगे पीछे साइड। यहाँ पे 1 2 3 4 करके सारे जो यहाँ पे दिया हुआ है जंपर, तो यहाँ पे जंपर जोड़ के भी आप जो है इसका अपने अकॉर्डिंग पॉजिटिव और नेगेटिव का पिन सिलेक्ट कर सकते हो। और ये जो दोस्तों अनोखा फीचर है आपको दूसरे किसी universal power supply के अंदर देखने को नहीं मिलेंगे। और इस पावर सप्लाई के ऊपर एक्सक्लूसिव वीडियो हमारे इस चैनल पर ही आपको देखने को मिलेंगे, किसी दूसरे चैनल के ऊपर आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो हमने इस पावर सप्लाई के बारे में बहुत सारे कुछ जानकारी दे दिया हूँ। अब बात आते हैं कि इसका मॉडल नंबर कितना है, इसका पावर रेटिंग कितना है, इसका वोल्टेज रेटिंग कितना है, उसके साथ ही साथ हमें ये कहाँ से मिलेंगे, इसके बारे में एक बार जानकारी आपको दे देता हूँ। देखिए इस पावर सप्लाई का जो मॉडल नंबर है आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे गोल्ड 95E इसका मॉडल नंबर है। और ये आपको हमारे ऑफिशियल वेबसाइट www.deepelectronicslabshop.in पर मिल जाएंगे बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस रेंज के अंदर। और ये पावर सप्लाई दोस्तों आपको और किसी जगह पर नहीं मिलेंगे, हमारे वेबसाइट पर ही मिलेंगे। चलिए अब इसका वोल्टेज और पावर के बारे में जानकारी ले लेता हूँ। देखिए इसके पीछे जो आपको यहाँ पे लिखा हुआ देखने को मिलेंगे, इसका जो इनपुट वोल्टेज है वो एसी 110 वोल्ट से लेकर 245 वोल्ट तक आप इनपुट कर सकते हो। यानी ये power supply specially Indian consumer के लिए बनाया गया है, क्योंकि हमारे यहाँ का जो एसी सप्लाई है 230 वोल्ट प्लस माइनस 10% होती है। इसलिए यहाँ पे देख सकते हो 110 वोल्ट अगर आपका करंट सीरीज में हो, यानी कि 230 वोल्ट से कम होकर 110 वोल्ट हो जाएंगे, तब भी ये पावर सप्लाई बहुत ही अच्छे से काम करेगा। और अगर आपका वोल्टेज 230 से ज़्यादा होकर 245 तक हो गया तो भी ये पावर सप्लाई बहुत ही आसानी से काम करेंगे और ये पावर सप्लाई जल्दी ख़राब नहीं होंगे।
245 तक ये वोल्टेज झेल सकता है और मिनिमम 110 वोल्ट इसको चाहिए तभी ये प्रॉपरली काम करेगा। उसके बाद इसका अगर आउटपुट की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो सीधा सीधा लिखा हुआ है, यहाँ पे 50 वोल्ट से लेकर 180 वोल्ट तक ये आउटपुट करने का क्षमता रखती है। उसके साथ ही साथ 50 वाट तक ये काम कर सकती है। लेकिन मैं आपको कहना चाहूँगा कि इस पावर सप्लाई को आप 65 वाट तक किसी भी एलईडी के अंदर लगा सकते हो, लेकिन दोस्तों आप इस पावर सप्लाई को 50 वाट तक एलसीडी तक ही लगा सकते हो। अगर आपके पास 65 वाट का एलसीडी टीवी है तो उसके अंदर इस पावर सप्लाई को आप ना लगाए तो ही अच्छा रहेगा, नहीं तो ये खराब हो जाएंगे जल्दी। लेकिन अगर आपके पास एक 65 वाट का एलईडी टीवी है तो उसके अंदर आप बहुत ही आसानी से इस पावर सप्लाई को लगा सकते हो। उसके साथ ही साथ आप दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे ग्राउंड एडजस्ट इनेबल और 12 वोल्ट के लिए यहाँ पे आउटपुट दिया गया है। ये सारे कनेक्शन हमारा मदरबोर्ड के साथ कनेक्शन करने के लिए। तो मुझे आशा है कि दोस्तों आपको इस universal 50 watt power supply के बारे में अच्छे से जानकारी मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप इस पावर सप्लाई को परचेस करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे Online Store का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके इसके बारे में और भी जानकारी ले सकते हो। उसके साथ ही साथ सबसे बड़ी जो बात है वो ये है कि इसका प्राइस के भी बारे में आप जानकारी ले सकते हो हमारे वेबसाइट के अंदर, क्योंकि वीडियो के अंदर मैं किसी भी चीज़ का प्राइस नहीं बताता हूँ, क्योंकि वीडियो के अंदर अगर आज मैं इसे का पावर सप्लाई के बारे में जो प्राइस है यानी कि इसका जो दाम है वो बता दूंगा, एक साल बाद इसका दाम कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। कम तो नहीं होंगे लेकिन ज़्यादा होंगे। और तब एक साल बाद अगर कोई इस वीडियो को देखेंगे तो उसको लगेगा कि ये इसका डिफरेंस कितना है प्राइस का, तो इसलिए इसके वीडियो के अंदर मैं दाम नहीं बताता हूँ। अगर दाम के बारे में यानी कि प्राइस के बारे में आपको जानकारी लेना है तो आपको हमारे वेबसाइट पर जाके चेक करना होगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए wish you all the best.